हाय दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं कि stock market में GTT क्या होता है, GTT सेल के केस में हम कब लगा सकते हैं और जब आप किसी स्टॉक को सेल कर रहे होते हैं उस टाइम पे stop loss और target प्राइस दोनों को एक साथ कैसे लगा सकते हैं, पूरी चीज़ें इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं। तो सिंपल वर्ड्स के अंदर मैं आपको बताऊं कि GTT क्या होता है कि GTT वो ट्रेडर्स लगाते हैं जो पूरे दिन भर मार्केट को ट्रैक नहीं कर सकते और उनके द्वारा दी हुई प्राइस पे उनके द्वारा एक प्राइस सेट कर देते हैं वो, और उस प्राइस पे जब भी, भी वो स्टॉक आता है तो उनका ऑर्डर ऑटोमेटिक लग जाता है, चाहे वो ऑर्डर दो दिन बाद में लगे चाहे वो दस दिन बाद में लगे। यानी फ्यूचर में कभी भी उनके द्वारा दी हुई प्राइस पे अगर वो स्टॉक आ जाता है तो वो स्टॉक सेल हो जाए। इसके लिए हम GTT लगाते हैं बाय के केस में और सेल के केस में, दोनों के केस में। इस वीडियो में केवल आपको सेल का एग्जांपल दूंगा, बाय के लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो जिस स्टॉक को आपको सेल करना है, जिस स्टॉक के लिए GTT लगाना है, उस स्टॉक आपका पोर्टफोलियो में ज़रूरी है। तो यहाँ पे मेरा लेटेंट व्यू का स्टॉक पोर्टफोलियो में है, तो मैं इस पर यहाँ पे GTT क्रिएट करके आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको क्रिएट GTT वाले बटन पे क्लिक करना है। बाय और सेल का ऑप्शन है, बाय पे ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। तो सेल के लिए दो ऑप्शन आपको दिखाई देते हैं, एक तो सिंगल का दिखाई देता है और एक OCO का दिखाई देता है। तो पहले समझते हैं सिंगल को, उसके बाद समझेंगे OCO को। बहुत आसान है, एक बार समझ में आ जाएगा, आप कभी नहीं भूलोगे। तो देखिए सेल के केस में क्या होता है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे अभी जो स्टॉक मैंने ले रखा है वो ले रखा है लेटेंट का, इसकी प्राइस चल रही है छः सौ रुपये की, ठीक है। अब मैंने ये सोचा कि जब भी इसकी प्राइस सात सौ रुपये आए तो मेरा स्टॉक ऑटोमेटिकली सेल हो जाए, चाहे वो प्राइस कभी भी आए, फ्यूचर के अंदर दो महीने बाद में आए चाहे दो साल बाद में आए, लेकिन मेरी प्राइस सात सौ रुपये आएगी तब वो ऑटोमेटिक सेल हो जाना चाहिए। मैं पूरे दिन भर इस स्टॉक को देखने वाला नहीं हूँ। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल के लिए GTT क्रिएट कर देंगे। यहाँ पे सिंगल के केस में प्राइस डाउन कितनी भी जाए मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो मेरे स्टॉक में हमेशा, मेरे पोर्टफोलियो में हमेशा पड़ा रहेगा। लेकिन जब भी सात सौ रुपये प्राइस आएगी तब ऑटोमेटिक सेल हो जाना चाहिए। इसके लिए यहाँ पे हम आ, सेल के केस में GTT लगाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सेल का बटन दबाएंगे, सिंगल का बटन दबाएंगे, यहाँ पे ट्रिगर प्राइस और यहाँ पे जिस प्राइस में आप सेल करना चाहते हैं उस प्राइस को आपको यहाँ पे सेट करना है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे छः सौ का स्टॉक है, मैं इसको सेल करना चाहता हूँ यहाँ पे सात सौ रुपये में, यानी जब भी सात सौ रुपये प्राइस आएगी तभी मेरा स्टॉक ऑटोमेटिकली सेल हो जाना चाहिए। तो ऑर्डिनरी क्या होता है दोस्तों कि अगर आप GTT नहीं लगाते तो आपका स्टॉक केवल एक दिन के लिए लगता है, आपका ऑर्डर एक दिन के लिए लगता है। अगर उस दिन में आपकी वो प्राइस आ जाती है तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है, अदरवाइज वो कैंसिल हो जाता है। लेकिन हो सकता है कि वो प्राइस नहीं आए, लेकिन मैंने यहाँ पे जो प्राइस सेट करी है इसका मुझे केवल आज के दिन के लिए वेट नहीं करना, फ्यूचर में कभी भी ये प्राइस आए तब मेरा ऑर्डर लग जाए। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, GTT क्रिएट कर देंगे। तो मैंने कंप्लीट यहाँ पे GTT बना लिया है। सेल के केस में सिंगल ट्रिगर प्राइस सात सौ रुपये। जब भी भी ट्रिगर प्राइस सात सौ रुपये हिट होगी तब मेरा ऑर्डर एक्सचेंज में चला जाएगा और सात सौ रुपये पे मेरा ये जो ऑर्डर है लग जाएगा एक क्वांटिटी के लिए। यहाँ पे क्वांटिटी आप चेंज कर सकते हैं, मैं केवल एक क्वांटिटी को यहाँ पे बेचना चाहता हूँ सात सौ की प्राइस पे। बस आपको यहाँ पे क्रिएट GTT वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करके आपको बता देता हूँ। यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया है। यहाँ पे ऑर्डर्स में जाएंगे, ऑर्डर्स में जाएंगे, यहाँ पे GTT का आपको अलग टेप दिख जाएगा। तो देखिए मैंने क्या किया है, सेल के केस में GTT लगाया है एक क्वांटिटी के लिए, सात सौ की प्राइस में बिकना चाहिए, लेकिन अभी प्राइस चल रही है छः सौ रुपये। तो फ्यूचर में कभी भी जब सात सौ रुपये प्राइस आएगी तब मेरे ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा, मुझे इसको बार बार में देखने की ज़रूरत नहीं है। तो एक ऑप्शन समझ लिया सेल के केस में सिंगल के लिए। अब हम समझेंगे O C O। O C O क्या होता है। तो मैं आपको वॉच लिस्ट में लेके जाता हूँ क्योंकि ये मेरे पोर्टफोलियो में एक ही स्टॉक था, इसलिए जब भी हम सेल के लिए लगाते हैं तो हमेशा आपको पोर्टफोलियो में से उठाना होता है। तो यहाँ पे जाएंगे, क्रिएट GTT किया यहाँ पे सेल के केस में। अब यहाँ पे सिंगल का ऑप्शन आपको समझ में आ गया। OCO क्या होता है? OCO होता है वन कैंसिल्स अदर, यानी कि वन कैंसिल्स अदर का मतलब होता है कि जब भी किसी स्टॉक की प्राइस, अब यहाँ पे प्राइस दो तरह की होती है, पहले आप समझ लीजिए प्राइस क्या होती है। तो देखिए यहाँ पे क्या करते हैं हम, stop loss और Target प्राइस दोनों सेट करते हैं। stop loss का मतलब है कि हो सकता है कि इसकी प्राइस जैसे आज छः सौ रुपये चल रही है तो हो सकता है इसकी प्राइस कम भी हो जाए, अगर हो सकता है इसकी प्राइस दो सौ रुपये हो गई तो हमें बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। तो उस लॉस से बचने के लिए हम यहाँ पे stop loss सेट कर देते हैं। और Target प्राइस तो आप समझते ही कि किस प्राइस पे हमको सेल करना है, छः सौ की प्राइस है, हम सात सौ रुपये में सेल करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे Target प्राइस सेट कर देंगे। तो stop loss यहाँ पे आप सेट करोगे। अब मैं सपोज करो कि stop loss सेट कर देता हूँ पाँच सौ रुपये का, कि मैं पाँच सौ रुपये से अगर कम प्राइस आती है पाँच, तो यहाँ पे मेरा ये स्टॉक सेल हो जाना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा लॉस में नहीं उठा सकता। इस लॉस से बचने के लिए यहाँ पे हम stop loss लगा देते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, stop loss लगा दिया कि इस स्टॉक की प्राइस पाँच सौ रुपये आएगी तब मेरा ट्रिगर हिट हो जाएगा और पाँच सौ रुपये में मेरा ये स्टॉक यहाँ पे सेल हो जाएगा। ऐसे यहाँ पे Target के लिए यहाँ पे हम Target सेट कर देंगे कि इसकी जब भी ट्रिगर प्राइस सात सौ रुपये आएगी तब मेरा जो स्टॉक है ये सात सौ रुपये में सेल हो जाना चाहिए। ओके, तो देखिए यहाँ पे मैंने GTT यहाँ पे बना लिया है। यहाँ पे क्या किया मैंने, सेल किया OCO, यानी मैं यहाँ पे OCO तब लगाएंगे जब आपको stop loss और Target प्राइस दोनों एक साथ लगानी हो। तो मैंने यहाँ पे stop loss सेट कर दिया कि जब भी पाँच सौ रुपये प्राइस आएगी तब मेरा ऑटोमेटिकली सेल हो जाना चाहिए, और जब भी मेरी Target प्राइस सात सौ रुपये आएगी तब भी ये ऑटोमेटिकली सेल हो जाना चाहिए। तो मैं यहाँ पे लॉस से बचने के लिए stop loss लगा रहा हूँ और अच्छा प्रॉफिट कमाने के लिए यहाँ पे मैं Target प्राइस सेट कर रहा हूँ। तो इस केस में क्या होगा कि सपोज करो प्राइस छः सौ रुपये चल रही है, अब प्राइस आपकी हिट हो गई पाँच सौ रुपये, तो जैसे ही ट्रिगर प्राइस पाँच सौ रुपये हिट होगी तो ये जो ये जो ट्रिगर है वो दूसरे वाले ट्रिगर को ऑटोमेटिकली यहाँ पे कैंसिल कर देगा। आपने जो यहाँ पे सात सौ रुपये प्राइस लगाई है उस पर कैंसिल कर देगा और आपका जो स्टॉक है वो पाँच सौ रुपये में सेल हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे हम बोलते हैं कि वन कैंसिल्स अदर, यानी जब भी एक ट्रिगर प्राइस हिट हुई आपकी तो वो दूसरी प्राइस जो आपने ट्रिगर लगाया था वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि आपका जो stop loss है वो हिट हो चुका है। अब सपोज करो यहाँ पे छः सौ की जगह अगर सात सौ रुपये प्राइस हो गई तो आपका ये वाला ट्रिगर एग्जीक्यूट हो जाएगा और सात सौ रुपये में आपका सेल शेयर जो है बिक जाएगा। और इस केस में क्या होगा, आपका जो आपने जो ऊपर ऊपर लगाया है ट्रिगर प्राइस वाला जो stop loss लगाया है यहाँ पे ये कैंसिल हो जाएगा। तो नीचे वाले ने ऊपर वाले को कैंसिल कर दिया और ऊपर वाले ने नीचे वाले को कैंसिल कर दिया, तो वन कैंसिल्स अदर, इसलिए यहाँ पे हम वन कैंसिल OCO का ऑप्शन यहाँ पे आता है। तो आपको सेल के केस में stop loss और Target प्राइस दोनों एक साथ सेट सेट करनी हो तो इस तरह से यहाँ पे हम सेट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको क्रिएट GTT वाले बटन पे यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो हमने क्या सीखा यहाँ पे कि सेल के केस में GTT कैसे क्रिएट कर सकते हैं, सिंगल और OCO के केस में क्या डिफरेंस होता है। सिंगल के केस सिंगल के केस में यहाँ पे stop loss नहीं लगाते हैं, जबकि OCO के केस में यहाँ पे हम stop loss लगाते हैं। तो यही अंतर होता है सिंगल और OCO में, GTT और stop loss और Target प्राइस में। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Thank you.